Hello everyone, today we will discuss about thiamine deficiency. Thiamine की कमी से हम सभी को पता है जो डिजीज़ होती है वो है Beri Beri. तो आज हम इस डिजीज़ के बारे में बात करेंगे। इस डिजीज़ के क्लिनिकल साइन एंड सिम्टम्स को जानने से पहले हम इसके सोर्सेस के बारे में बात करेंगे। और जो बहुत ये एक डायग्राम है जो इसकी बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेशन है थायमीन की, वो क्रॉनिक अल्कोहलिक्स में देखी जाती है, जिससे कि ब्रेन में क्षति हो सकती है या तंत्रिकाओं की क्षति हो सकती है या ब्रेन डैमेज हो सकता है, जिसे कहते हैं वर्निक्स एन्सेफेलोपैथी। ये थायमीन के सोर्सेज हैं। लेग्यूम्स में थायमीन ज़्यादा होता है, नट्स में और रेड मीट्स में, प्रॉन्स में, सीड्स में थायमीन की मात्रा पर्याप्त होती है। राइस में parboiled rice is a good source of thiamine, या इसे विटामिन बी वन भी कहते हैं। मिल्क में पर्याप्त मात्रा में होता है। थायमीन का जो आरडीए निर्धारित किया गया है एनआईएन के द्वारा तथा आईसीएमआर के द्वारा, वो पर थाउजेंड कैलोरीज के हिसाब से निर्धारित किया गया है। तो ये डिफरेंट एज ग्रुप की रिक्वायरमेंट्स यहाँ पे शो की गई हैं। सामान्यतः अगर कोई भी व्यक्ति 2000 किलो कैलोरीज लेता है तो उसे minimum point six six milligram of thiamine per day चाहिए। वन थाउजेंड के हिसाब से उसे point three three milligram of thiamine per day चाहिए। अब अगर हम ये इसकी केमिकल स्ट्रक्चर है थायमीन की, एग्जाम में आ सकती है आपको, थायमीन की स्ट्रक्चर बनाइए। अब अगर हम इसके ये सोर्सेज शो किए गए हैं, ये भी सोर्सेज शो किए गए हैं। अब हम बात करते हैं इसकी अगर डिटेल में, तो इसके सोर्सेज यीस्ट एक्सट्रैक्ट में थायमीन पर्याप्त मात्रा में होता है। तो सीधी सी बात है, जो फर्मेंटेड फूड्स हैं उनमें थायमीन की काफ़ी मात्रा होती है। एस्पेरेगस एक वेजिटेबल है, brown rice is a good source of, खास करके वो पार बॉइल्ड होना चाहिए। मिल्ड राइस में थायमीन निकल जाता है। Corn meal, pork, orange juice में थायमीन पर्याप्त मात्रा में, एग्स में पर्याप्त मात्रा में होता है। Cauliflower, sunflower seeds and oats, इनमें थायमीन पर्याप्त मात्रा में होता है।
अगर हम रिकमेंडेड डेली अलाउंसेस देखें तो इन्फेंट्स में point two milligram per day, जो seven to twelve month infants हैं वो point three milligram, nine to thirteen year में देखें तो पॉइंट नाइन मिलीग्राम, टीनेजर्स में देखें तो one point two milligram per day और मेल और अडल्ट फीमेल्स में देखें तो one point two milligram per day approximately इसको लेना चाहिए। बेनिफिट्स देखें थायमिन के, सबसे पहले तो ये वाटर सॉल्युबल विटामिन है, इसलिए हमें प्रतिदिन आहार में शामिल करना चाहिए। दूसरा, थायमिन एज अ कोएंजाइम कार्य करता है। ये स्ट्रक्चर है इसकी कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म में विशेष रूप से थायमिन का कोएंजाइम है टीपीपी, थायमिन पायरोफॉस्फेट, ये इसका कोएंजाइम है जो कि कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म में विशेष भूमिका निभाता है। बिना टीपीपी के कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म संभव नहीं है। तो इसका जो बेनिफिट है विटामिन बी वन का, ये ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म में जो हार्मफुल बाई प्रोडक्ट्स बनते हैं उनको बनने से रोकता है, क्योंकि ये सभी मेटाबॉलिक रिएक्शंस के लिए विशेष भूमिका निभाता है। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है शरीर के अंदर, जिससे कि हार्ट डिजीज़ेस कम होती हैं। नर्व रिस्पॉन्सेज को बढ़ाता है, डिसलिपिडीमिया को रोकता है, मीन्स शरीर में लिपिड के स्तर को कम करता है, क्योंकि ये लिपिड मेटाबॉलिज्म में भी एज ए कोएंजाइम ए काम करता है। प्रिवेंट्स टाइप टू डायबिटीज़, जो टाइप टू डायबिटीज़ है या जिसे कहते हैं बड़ों में होने वाले अडल्ट ऑनसेट डायबिटीज़ को रोकने में सहायता करता है। मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स को रोकने में सहायता करता है। कैटरेक्ट्स को संभवतः यह कम करता है और डिसमेनोरिया के जो इफ़ेक्ट्स हैं उसको भी ये कम करता है। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट विटामिन है, वाटर सॉल्युबल है, इसलिए हमें प्रतिदिन आहार में लेना चाहिए। और ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म, फैट्स मेटाबॉलिज्म और प्रोटीन मेटाबॉलिज्म मीन्स सभी मेटाबॉलिक जो इम्पॉर्टेंट मैक्रोन्यूट्रिएंट्स का मेटाबॉलिज्म है उसमें ये एज ए कोएंजाइम काम करता है, एज ए थायमिन पायरोफॉस्फेट। जो इसके वेल नोन सिंड्रोम्स हैं Thiamine Deficiency के कारण, वो अल्जाइमर डिजीज़ हो सकती है, Beri beri, alcoholic brain disease हो सकती है, जो बहुत क्रॉनिक अल्कोहलिक्स हैं उन उनके ब्रेन डैमेज हो सकता है। और आँखों में भी जो तंत्रिकाएँ हैं या जो आँखों की मांसपेशियाँ हैं वो क्षतिग्रस्त हो सकती हैं, जिसे कहते हैं ऑप्टिक न्यूरोपैथी। तो ये चार मेजर डिसऑर्डर्स हैं जो कि विटामिन बी वन डेफिशिएंसी के कारण हो सकते हैं। ये हम देखें This one ये दिखा रखा है कि कहाँ पे थायमिन पायरोफॉस्फेट काम करता है। ग्लाइकोलिसिस साइकिल में ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, फिर फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट और लास्ट में पायरुवेट बनता है और एटीपी जनरेट होती हैं जब पायरुवेट बनता है, तो वहाँ पे टीपीपी काम करता है, थायमिन पायरोफॉस्फेट। इसी तरह से जब ये क्रेब साइकिल में प्रवेश करते हैं, लैक्टेट डिहाइड्रोजनेस से लैक्टेट बन जाता है और यहाँ पे ये जो पायरुवेट है वो एसिटाइल कोएंजाइम ए में चेंज होके क्रेब साइकिल में एंटर कर करता है, वहाँ पे पायरुवेट डिहाइड्रोजनेस काम करता है। जहाँ भी डिहाइड्रोजनेसेस काम करते हैं वहाँ पे N A D H plus N A D काम करता है और, और इस पूरे पूरे मेटाबॉलिक साइकिल्स में T P P as a coenzyme कार्य करता है, थायमिन पायरोफॉस्फेट, जो कि इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है। ये इसके सोर्सेज हैं, पीस में या लेग्यूम्स में या एस्पेरेगस दिखा रखा है, ऑरेंजेस में, स्ट्रॉबेरीज में, सीरियल्स में, वॉलनट्स बहुत अच्छा सोर्स है इसका। और वॉलनट्स में थायमिन के साथ साथ ओमेगा फैटी एसिड्स भी होते हैं। मीट्स में, एग्स में, ग्रीन लीफी वेजिटेबल, फ़िश में, फ़िश में थायमिन के साथ साथ ओमेगा फैटी एसिड्स भी होते हैं। तो ये दो, पहला फ़िश, फैटी फ़िश विशेष रूप से, और दूसरा अखरोट, वॉलनट। थायमिन के साथ साथ ओमेगा फैटी एसिड्स के भी बहुत अच्छे स्रोत हैं जो कि हार्ट डिजीज़ेस को रोकते हैं, मीन्स शरीर में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करते हैं। ये आ, बहुत नया रिसर्च का टॉपिक है, SIBO, thiamine deficiency and auto immune dysfunction. Auto immunic dysfunction, auto immunic dysfunction का आ, अर्थ है हमारा स्वयं का शरीर की कोशिकाएँ अपने ही विरोध में कार्य करने लगती हैं, जिसमें कि उन कोशिकाओं में क्षति हो सकती है या वो कोशिकाएँ क्षतिग्रस्त होने लगती हैं। जैसे स्किन पे ऑटो इम्यून डिजीज़ हो सकता है, हार्ट पे हो सकता है, thyroid, hypothyroidism itself auto immune disease है। और सीबो uh, हमने बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी में भी पढ़ा था, सीबो है small intestine bacterial overgrowth. SIBO means small intestine bacterial overgrowth.
ये शरीर में जहाँ भी बैक्टीरिया बनते हैं वो सभी एकत्रित होकर छोटे आंत में जमा होने लग जाते हैं और एब्डोमिनल पेन होने लगता है पेशेंट को और डिस्टेंशन होने लगता है, डाइजेशन पे इफ़ेक्ट पड़ता है। तो ये आजकल इनको कोरिलेट करके देखा जा रहा है थायमिन को, बी ट्वेल्व को, कि ये भी किस प्रकार से सीबो तथा ऑटो इम्यूनिक डिसफंक्शन के लिए उत्तरदायी हो सकते हैं। ये इसके सोर्सेज हैं। Dry nuts nuts legumes and seeds thiamine के रिच सोर्सेज हैं। ग्राउंड नट में पर्याप्त मात्रा में थायमिन होता है। अब हम इसके साइन एंड सिम्टम्स को पढ़ें। ये बहुत ही सुंदर चार्ट बना हुआ है Thiamine Deficiency का। Thiamine Deficiency को तीन भागों में बांटा जाता है, dry beri beri, wet beri beri और वर्निक्स एनसेफेलोपैथी है, जिसे वर्निक्स कॉर्सकॉफ सिंड्रोम भी कहा जाता है। वर्निक्स एनसेफेलोपैथी को वर्निक्स सिंड्रोम भी कहा जाता है। इस पेशेंट को देखें, ये ड्राई पे ड्राई बेरी बेरी का पेशेंट है। बहुत वीक एंड इमिसिएशन, बहुत कमज़ोर है, इसकी रिब्स दिखाई दे रही हैं। अफोनिया, एफोनिया हो सकता है उसको, मीन्स लॉस ऑफ वॉइस, वो बात करना नहीं कर पाता। और ये पुअर प्रोग्नोसिस है, इसमें ये पता लगाना ही मुश्किल हो जाता है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। इसमें वेगस नर्व इन्वॉल्व होती है, हमारी बहुत बड़ी तंत्रिका और बहुत महत्वपूर्ण तंत्रिका है शरीर की वेगस, वो इसमें प्रभावित होती है। वीकनेस साफ दिखाई देती है क्योंकि बॉडी फैट कम हो जाता है, फुट ड्रॉप हो जाता है उसे, मीन्स जो पैर का आगे वाला भाग है उसे उठाने मुश्किल होता है। इसी प्रकार से रिस्ट ड्रॉप हो सकती है, जो उंगलियां हैं वो पीछे की तरफ फोल्ड नहीं होती। तो ये ड्राई बेरी बेरी के लक्षण हैं। और अगर वेट बेरी बेरी देखें तो ऑब्वियसली पेशेंट हेल्दी दिखाई देता है, लेकिन वो वाटर एक्यूमुलेशन के कारण हेल्दी दिखाई देता है, उसको एडिमा होता है। ये वेट बेरी बेरी का पेशेंट है, पूरे शरीर में वाटर एक्यूमुलेशन हो जाता है और ब्रीदलेसनेस होती है, जिसको डिस्पनिया कहा जाता है या ऑर्थोपनिया भी कहा जा सकता है, क्योंकि उसे लेटने पे भी सांस लेने में परेशानी होती है या ब्रीदलेसनेस होती है और उसे एफर्ट करना पड़ता है ब्रीदिंग के लिए। अगर ये कॉमन अर्ली मैनिफेस्टेशन देखें तो हाथ पैर सुन्न रहते हैं पेशेंट के, जो रिफ्लेक्सेस हैं नीज़ और फीट पे वो ख़त्म होने लगते हैं। पैरेस्थीसिया हो जाता है, या पैरेस्थीसिया और नमनेस का अर्थ है हाथ पैरों का सुन्न होना या सुइयां जैसे चुभना। और जो मसल्स हैं वो पेनफुल होती हैं, टेंडर हो जाती हैं, हाथ लगाने पे मसल्स में पेन होता है।
अगर वर्निक एंसेफेलोपैथी को देखें तो बहुत लंबे समय से जो अल्कोहल का सेवन करते हैं उन, उनमें बी वन या थायमिन की डिफिशिएंसी से जो डायलिटेशन होता है राइट हार्ट का, वो हो जाता है, मीन्स हार्ट फैल जाता है, एनलार्जमेंट हो जाता है, जिससे कि हार्ट फेलियर हो सकता है, डायलिटेशन ऑफ राइट हार्ट या हार्ट फेलियर। ऑप्थेल्मोप्लेजिया हो जाता है, मीन्स जो आईज़ के मसल्स हैं वो क्षतिग्रस्त होने लगती हैं और व्यक्ति कंसंट्रेट एक ही जगह पे नहीं देख पाता, उसे कंफ्यूजन रहता है, कॉमा हो सकता है और पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो ये मेन बच्चों में भी हो सकता है Thiamine Deficiency, जिसे कि इन्फेंटाइल बेरी बेरी कहते हैं, लेकिन जनरली ये अडल्ट्स में देखा जाता है। तो ये dry beri beri, wet beri beri और वर्निक्स एंसेफेलोपैथी का बहुत ही खूबसूरत चार्ट है, जो कि आप एग्जाम में भी इसी तरह से शो कर सकते हैं। एक आ, ये बहुत फेमस बुक है डेरिक लॉन्सडेल की, Thiamine Deficiency disease, dysautonomia and high calorie malnutrition. आजकल लोग पोषक तत्वों पे ध्यान न देके जंक फूड जो बहुत ज़्यादा खाते हैं, खास करके यंग एज के लोग, उनमें Thiamine Deficiency हो सकती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कैलोरीज जब आप फोर थाउजेंड कैलोरीज ले रहे हैं, थ्री थाउजेंड कैलोरीज ले रहे हैं और आ, सिर्फ एम्प्टी कैलोरीज ले रहे हैं, तो वो पूरी बॉडी को इफेक्ट करता है, खास करके इम्यून सिस्टम को। तो ये डिसऑटोनोमिया हो सकता है और इस, इस पे बहुत ज़्यादा रिसर्च हो रही है। ये थायमिन के डोजेज़ हैं कि किस एज में थायमिन कितना लेना चाहिए। ये सोर्सेज हैं थायमिन के। ये हमने पीछे भी बात की थी वर्निक्स एंसेफेलोपैथी के बारे में कि अल्कोहल एब्यूज़, बहुत ज़्यादा अल्कोहल लेने से ब्रेन पे इसका क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। ये स्कैन है वर्निक्स एंसेफेलोपैथी के पेशेंट का कि किस तरह से ये ब्रेन को अफेक्ट करता है और किस तरह से पेशेंट की Thiamine Deficiency और क्रॉनिक अल्कोहलिक होने के कारण उसकी डेथ हो सकती है। तो आशा करती हूँ आपको इस वीडियो के माध्यम से Thiamine Deficiency के बारे में स्ट्रक्चर आपको ज़रूर आनी चाहिए, काफ़ी जानकारी होगी होगी। और अगर हम थोड़ा सा और डिटेल में बात करें तो Thiamine Deficiency diseases क्या है? Dry beri beri, wet beri beri, infantile beri beri and Wernicke's encephalopathy. ये हम जो पीछे पड़ा है, अभी हम बात कर रहे थे उसी का समरी है। ड्राई बेरी बेरी और वेट बेरी बेरी में अंतर क्या है? वेट बेरी बेरी में ओडीमा होता है तो ऑब्वियसली इसका नाम रखा गया है आर्द्र बेरी बेरी और ड्राई बेरी बेरी को कहते हैं शुष्क बेरी बेरी। ड्राई बेरी बेरी में निम्न लक्षण दिखाई देते हैं, कार्डियोवास्कुलर मैनिफेस्टेशन, हृदय वाहिका में जो परिवर्तन है वो देखे जाते हैं, जैसे पैल्पिटेशन है, हृदय की धड़कन का बढ़ना, डिप्सनी डिस्निया जिसमें कि सांस लेने में समस्या होती है, कार्डियक हाइपरट्रॉफी, हृदय की जो साइज़ बड़ा हो जाता है या डायलिटेशन हो जाता है, और अगर ये गंभीर अवस्था हो जाए तो कंजेस्टिव कार्डियक फेलियर हो जाता है, रोगी की डेथ हो सकती है। न्यूरोलॉजिकल मैनिफेस्टेशंस देखें, तंत्रिकीय विकार देखें तो feeling of heaviness and weakness of the legs, हमने पीछे पढ़ा है, ड्रॉप फुट हो जाता है। Cramping of the calf muscles, टांगों की मांसपेशियों में ऐंठन होने लगती है। Burning and numbness of the feet, पैरों में जलन और पैरों का सुन्न होना, इन सभी को पेरिफेरल न्यूराइटिस कहते हैं। इस प्रकार के जो न्यूराइटिक इफेक्ट्स हैं पहले पैरों में, फिर काफ मसल्स में और फिर थाई मसल्स में दिखाई देते हैं। रोगी की जो मांसपेशियां हैं वो अत्यधिक मात्रा में क्षतिग्रस्त हो जाती हैं, जिसे मसल डिजनरेशन कहते हैं, और शारीरिक संतुलन सामान्य नहीं रहता। High stepping gait, body balance नहीं रहता, उसे चलना, वो देखता किसी और तरफ है और पेशेंट चलता किसी और तरफ है और किसी भी समय वो गिर सकता है। जो तीसरा सिम्टम है वो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिम्टम्स है। एनोरेक्सिया हो जाता है, रोगी को भूख नहीं लगती, नोजिया, जी मिचलाना, फीवर हो सकता है, वमन, वॉमिटिंग, हेडेक्स हो सकते हैं। वेट बेरी बेरी देखें तो समान लक्षण होते हैं, लेकिन इसमें ओडीमा उपस्थित होता है, हार्ट एनलार्जमेंट हो जाता है। एक्यूट बेरी बेरी में एक्यूट कार्डियक फेलियर के कारण रोगी की मृत्यु हो सकती है। Congestive cardiac failure wet beri beri का एक भाग है। इसे प्रोटीन एनर्जी मैलन्यूट्रिशन में भी देखा जा सकता है जब प्लाज्मा एल्ब्यूमिन लेवल कम हो जाता है। अगर हम इन्फेंटाइल बेरी बेरी को देखें तो जो मदर्स खुद मेल नरिश्ड हैं, लो थायमिन डाइट लेती हैं, तो इन्फेंट्स को ब्रेस्ट मिल्क से थायमिन कम मात्रा में उपलब्ध होता है। इन्फेंटाइल बेरी बेरी के निम्न लक्षण हैं pallor, facial oedema, irritability, vomiting, abdominal pain, loss of voice, aphonia बच्चे को भी हो सकता है और कन्वल्जन मीन्स फिट्स आने लगते हैं और बच्चे के कुछ ही घंटों में मृत्यु हो सकती है। और उसे थायमिन थेरेपी से शिशु की जो अवस्था में सुधार लाया जा सकता है। इंट्रावेनसली उसको अतिरिक्त मात्रा में थायमिन दिया जाता है। इन्फेंटाइल बेरी बेरी उन बच्चों को अधिक होती है जिनको कि वीन्ड इन्फेंट्स में जिनको कि ब्रेस्ट फीडिंग छुड़ा दी जाती है और सप्लीमेंट्री फीडिंग पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाती पावर्टी और इग्नोरेंस के कारण। नेक्स्ट जो बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेशन है, हम पहले भी बात कर चुके हैं, वर्निक्स एनसेफेलोपैथी, ये क्रॉनिक अल्कोहलिक्स में देखी जाती है। इस रोग को 1881 में वर्निक्स ने खोजा था। इस प्रकार की एनसेफेलोपैथी को कॉर्सकॉफ सिंड्रोम भी कहा जाता है, क्योंकि कॉर्सकॉफ ने भी सेम डिसऑर्डर को 1887 में खोजा था क्रॉनिक अल्कोहल अल्कोहलिक्स में, और इन दोनों ने बहुत काम किया है इस डिजीज़ पे। तो इसे सम्मिलित रूप से वर्निक्स कॉर्सकॉफ सिंड्रोम भी कहते हैं। इसके लक्षण हम पहले भी बात कर चुके हैं, ophthalmoplegia, paralysis of the eye muscles, nystagmus, rapid movement of the eyeball, eyes एक जगह कंसंट्रेट नहीं करते, वो आई बॉल घूमता रहता है, अटैक्सिया, शारीरिक असंतुलन जिसे ये इनकोऑर्डिनेटेड गेट कहते हैं, जिसे चलने में प्रॉब्लम होती है। थायमिन में के पेरेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन से, पेरेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन होता है थ्रू ड्रिप, कोई भी पोषक तत्व जब दिया जाता है उसे कहते हैं पेरेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन। और ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिस पे कि आप एमएससी कर सकते हैं, इस रोग का उपचार किया जाता है। बहुत न्यू सब्जेक्ट है पेरेंट्रल Nutrition. तो पेरेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन से या ड्रिप के द्वारा या इंजेक्शन के द्वारा रोगी को सीधा ब्लड में थायमिन दिया जाता है, जिससे कि उसकी वो ये डिजीज़ उसके लिए फेटल ना हो और उसकी जान को बचाया जा सके। और अगर इसकी मेगा डोजेस ली जाएं तो इसकी टॉक्सिसिटी होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा ली जाए, अगर 100 से 200 गुना ली जाए, अदरवाइज़ क्योंकि ये वाटर सोल्यूबल विटामिन है तो अतिरिक्त मात्रा में ये यूरिन से एक्सक्रीट हो जाता है, इसके टॉक्सिक इफ़ेक्ट्स बहुत रेयर देखे जाते हैं। आशा करती हूँ आपको थायमिन के बारे में कंप्लीट जानकारी मिली होगी और आप अब आसानी से बेरी बेरी के बारे में, थायमिन के सोर्सेस के बारे में लिख सकते हैं। Thank you.